सास्रीकाल प्यारे बच्चेयों, तो हड़ा मेरे चानल उपर स्वागत है बच्चेयों, आज दे इस वीडियो वे चसी करांगे CBSE बोर्दी 9th क्लास तशब्द गुरु नानक देवजी सिंबरुक सराइदा अब्यास तशबू कर देहां दस्सो खांपला प्रशन पहला है एहे शब्द गुरु नानक देवजी दी केडी बानी विच्चों लिया गया है एथे केडे शब्द दी गालोरी है सिंबल रुक सराया एह शब्द बारे पुच्चा जा रहा है के गुरु नानिक देवजी दी केडी बानी विच्चो लिया गया है इस दा उत्तर है एहे शब्द गुरु नानिक देवजी दी बानी आसा दी वार विच्चो ले गई हन सड़ा second question आएगा इस दे फल अते फुल वी किसे कम नहीं यौन दे Question number 3 मनोख लई साब तो चंगा गुन कहड़ा है एदा उत्तर आएगा मनोख लई साब तो चंगा गुन मिठा बूलना अते नीवे होके रहना है Question number 4 निव के रहन तो की पाव है एदा उत्तर आएगा निव के रहन दा पाव सिर्फ सरी नुन निवाना नहीं सोगो माननाल है जे सिर्फ सिर्फी निवाद दता जावे ते अंदरो खोट होवे उस दा कोई लाब नहीं है Fifth Question शिकारी किस तरह शिकार करदा है उत्तर शिकारी जमीन उपर लेट के शिकार करदा है हेट लिखी काव सत्रा पढ़के पुच्चे के प्रशना दे उत्तर लिखो केडियां काव सत्रा ने मिठत निवी नान का गुन चक्याईया तत सबको निवे आपको पर कौन निवे न कोई तर्थ राज्जू तोलिये नीमे सुगोडा होये प्रशन केडा यसा अड़ा उप्रोकत काव सत्रा दा पाव अपने शब्दा विच लिखो मज्यों इना काव सत्रा दा अर्थ उप्रोकत काव सत्रा दा पाव है कि मुनुक दे निव के रहन विच ही मिठास है नीमे होके रहना ही सारे गुना दा सार है हर एक जीव अपने स्वार्थ ले चुकदा है किसे दुज्जे मुनुक दी खातर नहीं अगर तकडी लाके तोलिया जावे ता हमेशा पारा पासा ही निवा हुंदा है बच्चो ए अर्थ असी एना लाइना दे किते हन नेक्स्ट कोस्टन है निव के रहन नू गुरु नानिक देव जी ने की किया है उत्तर गुरु नानिक देव जी ने किया है कि निव के रहन विच ही मिठास है उप्रोकत शब्द केड़ी बानी विज्चों लिया गया है उत्तर आएगा एह शब्द गुरु नानिक देव जी द्वारा रजित बानी असाधी वाल विज्चों लिया गया है नेक्स्ट हैं हेट लिखियां काव सत्रां दी परसंग साइथ व्याख्या करो देख देयां केडियां पंक्तियां ने सिंबर रुक सराया अत दीरग अत मच ओयें जी आवे आसक जाए निरा से कत फाल फिके फुल बक बके कामन आवे पत इना पंक्तियां दी असी व्याख्या करांगे पहले असी परसंग लिख देयां परसंग वे चासी लिखांगे एहे शब्द साथी पंजाब्बी दी पाठ पुस्तक साइते किर्ना पाग पहला विज्चों दर्द शब्द सिंबल रुक सराया विज्चों लेया गया हन अते इस शेब्द दी रजना सिख तरम्दे मोड़ी गुरु नानिक देव जी ने केती है इस विच गुरु नानिक देव जी मनोखनु समझोंदे होए कैंदे हन की नीवे होके ही रहना सारे गुनादा सार है व्याख्या की है इनना सत्रा वेच गुरु नानिक देव जी केंदे हन की सिंबल दा रुख पावे की बड़ा लंबा अते मोटा हुन्दा है पर इस दा फुल अते फल किसे कम नहीं ओंदे पंची बड़ी आसनाल इस रुख उपर फल खान ओंदे हन क्योंकि इस रुख दे फल बड़े ही फिक्के हुन्दे हन अते इस दे पत्ते वी किसे कम वेच नहीं ओंदे नेक्स्ट है पाठ दे अधार दे ठीक जा गलत दे निशान लगाओ पहला की है सिर्न वाणा नाल मानदा खोट दूर हो जान्दा है ए सही है जा गलत है बच्चों ए गलत है क्योंकि कल्ले सिर्न वाण नाल ही मानदा खोट दूर नहीं हुन्दा नेक्स्ट है परमात्मा व्यापक ते सथाई रहन वाला है यह बिल्कुल सही गाला है इसकार के ऐसी टिकदा निशान लगावांगे क्योंकि जड़ा परमात्मा वा ओं हमेशा ही रहन वाला है नेक्स्ट है परमात्मा दी उस्तद करन वाला तर जन्दा है बच्चो एवी बिल्कुल सही है इसकार के असियत्ये सईधा निशान लगावांगे नेक्स्ट है सिंबल दे रुख वांग तान के खड़ना चाहिदा है बच्चो एग गलत है सानु सिंबल दे रुख दे वांग तान के नहीं खड़ना चाहिदा आत्मक सुख नाल दुख खतम हो जानदा है ए बिल्कुल सही है अगर असी अंदरो सुखी है ते जड़े साथ दुख है ओगिया खतम हो जानगे ते असी अंदरो ताही सुखी हो सकते है जे कर असी चंगे काम करांगे नेक्स्ट खाली थामा परो डैश दा रुख कादविच बहुत वड़ा हुन्दा है एदा उत्तराएगा सिंबल सिंबल दा रुख कादविच बहुत वड़ा हुन्दा है दूसरा नीमा होके रहना चंगा डैश है एदा उत्तर है निमे होके रहना चंगा गुन है थर्ड वन गुरु नानेक देव जीने डैश होये लोकानू सिद्धे रहा पाया इसदा आएगा गुरु नानेक देव जीने पटके होये लोकानू सिद्धे रहा पाया फोर्थ वन पाई डैस जीनू गुर्गद्दी दी बक्षीश होई एद विच्छाएगा पाई पाई जीनू गुर्गद्दी दी बक्षीश होई फिफ्थ वन रब्दा बंदा डैस नू तुर जान्दा है उत्तर है पवसागर रब दा बन्दा पर पवसागर नो तुर जान्दा है नेक्स्ट है जोडे बनाओ फूल दा की बनेगा बक बके चंगियाईयाँ दा गुन फल फिक्के सिंबल रुक वरोधी शब्द आंगे चंगे दा विरोधी शब्द की होएगा माड़ा जा फिर बुरा तरना डुबना ठीक है लम्मा छोटा वसना उजड़ना नेक्स्ट आएगा समानार्थक शब्द लिखो गावरा दा आएगा पारा वजन्दार कुसिद्दे आएगा खोट जा बई माननी तत तात दा मतलब है सार जा सिट्टा दीरग दास मानार्थक आएगा उच्चा जा फिर लम्बा वाक बनाओं मिठास मिठास दा की वाक बनावांगे गीता दे बूला विच मिठास है सीस बाबा दीप सिंग जी ने अपना सीस तली उत्ते रख लिया तीसरा लम्मा सिम्मल दा रुक लम्मा हुन्दा है चोथा साल पाठ दा साल लिखो ठीक है बच्चेओ एदनाल साथी वीडियो खतम हुन्दी है आज कर दिया कि तानू इह अभ्यास चंगी तरह समझ आ गया होवेगा मेरी वीडियो नू पसांद आई होवे ते लाइक चुरूर करेओ मेरे चैनल नो सब्सक्राइब भी करेओ वाद तो वाद इस वीडियो नो शेयर करेओ ते मिल दे हां नेक्स्ट वीडियो जो बाई बाई